तो ये जो सामने आप देख रहे हैं portulaca mossrose ten o'clock nine o'clock बहुत सारे नामों से जाना जाता है। इसका जो ग्रोइंग पीरियड होता है वो फरवरी के बाद से स्टार्ट होता है और जो फ्लावरिंग सीजन होता है वो मार्च अप्रैल के बाद से स्टार्ट होता है और सर्दियों तक काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है। पर कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही होती है, कलियाँ नहीं बन रही होती हैं, फूल की साइज़ छोटी होती है। तो इसके पीछे कई कारण हैं जिसको मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ में मैं कंपोस्ट आपको बताऊंगा जिसको यूज करने से आपके पौधे में देखिए इस प्रकार से ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और ग्रोथ जितनी अच्छी होगी कलियां उतनी ही ज़्यादा आपके पौधे में बनेगी। तो वीडियो में आखिर तक बने रहे, कोई पार्ट स्किप मत कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों पहले इसके बारे में हम कुछ चीज़ें जान लेते हैं। जैसे कि पहली चीज़ है जो सबसे इसकी खास बात है, इस पौधे में सुबह सुबह मॉर्निंग में फ्लावर खिलते हैं और वो दोपहर शाम तक जाते जाते इस प्रकार से देखिए सिकुड़ना शुरू कर देते हैं। तो ये समझ लीजिए एक दिन के लिए इसमें फ्लावर खिलते हैं और वो इसकी सुंदरता को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसमें कई सारे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं। कलर आप देख ही रहे होंगे, मेरे इस गमले में ही चार चार कलर लगे हुए हैं। ये कुछ पिंक वाइट का कॉम्बिनेशन है, साथ में ये रेड एंड पर्पल का है, येलो है, प्योर वाइट है और भी बहुत सारे कलर इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप अलग अलग कलर के लगाना चाहते हैं एक गमले में तो लगा सकते हैं और मल्टी कलर एक ही गमले में लगाना चाहते हैं तो इनकी कटिंग को आप बस कई कलर के जो कटिंग है उनको ले आइए, एक गमले में लगाइए और आपका भी गमला कलरफुल हो जाएगा। अब दोस्तों जो इसकी ग्रोइंग पीरियड है, मैंने आपको बताया कि फरवरी के बाद से स्टार्ट होती है। सर्दियों में यह पौधा पूरी तरह से डॉर्मेंसी में जाता है। तो डॉर्मेंसी से निकलने के बाद आपको इसकी जो रूट प्रूनिंग है, मिट्टी जो है, रिपोर्टिंग करना चाहिए। तो फरवरी का जो टाइम होता है वो रिपोर्टिंग के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। अगर फरवरी में नहीं कर सकते तो मार्च में कर लेना चाहिए, जिससे पौधे की जो नई ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छे से निकल के आती है। पर अगर अभी तक आपने रिपोर्टिंग नहीं करी है तो अब आपको रिपोर्टिंग नहीं करना है, क्योंकि अब अगर आप रिपोर्टिंग करेंगे तो आपको इस पौधे में फूल बहुत कम मिलेंगे, क्योंकि अब दो तीन महीने तीन महीने बाद सर्दियाँ से धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएंगी। तो सर्दियों में पौधा मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि फ्लावरिंग नहीं करता है। तो अब जो चीज़ें आपको करनी है वो मैं आगे बता रहा हूँ, तो आप वो अभी अप्लाई कर सकते हैं, उसको कर सकते हैं। <clears throat> अभी रेनी सीजन चल रहा है दोस्तों, तो रेनी सीजन में इसकी केयर करने के लिए मैं आपको तीन चार टिप्स देता हूँ, बताता हूँ, जो मैं फॉलो करता हूँ और आप भी करेंगे तो आपके भी पौधों की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। जिसमें पहला है कि इसको आपको देना है फुल डे की सनलाइट। जहाँ आपके टेरेस पे या फिर बालकनी में ज़्यादा से ज़्यादा धूप आती है, वैसी जगह पे आपको इस पौधे को रखना है। दूसरी चीज़, ओवर वाटरिंग जो होती है, ये आप इसकी पत्तियों को तोड़ के अगर देखेंगे लगाए होंगे तो ये वाटर को होल्ड किए होता है, एब्जॉर्ब रहती है इसमें। ये सेकुलेंट की एक वैरायटी मानी जाती है जिसमें वाटर एब्जॉर्ब होती है, तो आपको ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। चूँकि अभी रेनी सीजन चल रहा है तो मैं खास करके इस चीज़ को बता रहा हूँ कि आपको रेनी सीजन में ऐसा होता है, कभी दो दिन तक लगातार बारिश, हल्की बारिश ही सही, लेकिन लगातार होती है, तो जिसमें ये पौधों की जो सड़न गलन की समस्या होती है ना, इसमें स्टार्ट हो जाती है। तो अगर लगातार बारिश हो रही तो आप पौधे को ऐसी जगह प्लेस कर दें गमले को, जहाँ बारिश का पानी लगातार इस गमले में ना गिरे। दूसरी चीज़ की आपको मिट्टी ऐसी रखनी है जिसमें पानी बिल्कुल होल्ड ना हो। आप देख सकते हैं मेरे गमले में बिल्कुल भी पानी होल्ड नहीं होता है। तो ड्रेनेज सिस्टम बहुत सही होना चाहिए, निकल जाना चाहिए, वरना पानी अगर लगा रहेगा तो पौधा आपका ख़राब हो जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है जिसको आपको केयर करना है। अब तीसरी चीज़ दोस्तों, तो मैंने बताया इसमें सुबह सुबह फूल खिलता है और दोपहर तक आते आते पत्तियां सिकुड़ने लग जाती हैं। तो जब बारिश का पानी गिरता है तो ये पत्तियां गलती हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये देखिए, इस प्रकार से जब फूल गलते हैं तो ये फंगस पैदा कर सकते हैं। हमेशा हमें क्या करना होता है, हमेशा ही जो ड्राई फ्लावर्स होते हैं उन्हें हमें हटा देना होता है, पर बारिश के सीजन में, मानसून सीजन में ये काम बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और इसके अलावा एक चीज़ और भी इसके लिए ज़रूरी है कि आप जितने भी ग्रोथ देखेंगे, जितनी भी फ्लावर्स देखेंगे, बर्ड्स देखेंगे, वो सब नई ग्रोथ में आती है। तो आपको जब एक फूल आपका पौधा दे चुका होता है, जैसे ये आप देखिए ये फूल दे चुका है, हमें इसे यहाँ से कट कर देनी है। कट कर देंगे तो यहाँ से नई ग्रोथ आएगी और उसमें नए बर्ड्स बनेंगे। तो ये आपको पूरे पौधे में, पूरे गमले में करना है। जो कटिंग आप ले रहे हैं, जो कट कर दिया है, इसके नीचे की चार पांच पत्तियां हटा के आप चाहें तो इसी गमले में, इसी मिट्टी में दबा दें इसे इस प्रकार से, या फिर किसी नए गमले में। तो इसमें आप देखेंगे कि चार से पाँच दिन के अंदर इसमें रूट निकल आएंगी और ये पौधा, ये भी नया पौधा बन के ग्रोथ करने लग जाएगा। तो कटिंग बहुत ही ईजिली इसकी ग्रो कर जाती है। तो ये आपको दो चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं जो खास करके ध्यान रखनी है। और इसके बाद जो है हम आते हैं इसमें कंपोस्टिंग पे। तो कंपोस्टिंग देखिए, अभी हमें इसमें कोई भी ड्राई कंपोस्ट नहीं देना है। जो कंपोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, आप उसको एक बार ट्राई करके देखिए, आपके पौधे में बहुत ही अच्छी ग्रोथ आएगी। क्योंकि देखिए जो हमें ग्रोथ करानी है, ये आप मेरा गमला देख सकते हैं, इसमें ग्रोथ ये इस प्रकार से गमला है और देखिए चारों तरफ इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमारे पौधे ने ले रखी है। तो हमें जो वाइट रूट्स होती है ना, उनकी ग्रोथ करनी है, जिससे अगर वाइट रूट्स की ग्रोथ अच्छी होगी तो पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेगा और उसमें जो इस प्रकार से बड्स हैं, फूल हैं, काफ़ी अच्छी मात्रा में बनेंगे। साथ में जो फ्लावर की साइज़ है वो भी इन्हेंस होगी। तो इसी के लिए हम वाइट रूट्स को लिए ही और कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम इसमें यूज़ करेंगे, जो कि पौधे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए काफ़ी आवश्यक है। तो हम कौन सा फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं, चलिए मैं आपको वो बताता हूँ। इस प्रकार से हमने एक लीटर पानी ले लेना है और इसमें ये जो आप देख रहे हैं हमारे सामने, ये है वर्मी कंपोस्ट। इसके अलावा अगर इसकी जगह आपको चाहें तो आप काउडंग कंपोस्ट भी ले सकते हैं। इसको एक लीटर पानी में करीब करीब 50 से 60 ग्राम वर्मी कंपोस्ट हमने इसमें डाल दिया है और इसको डाल के करीब 24 घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। जब ये पूरी अच्छे तरीके से इसमें घुल जाएगा, इसको जो न्यूट्रिएंट्स हैं इन इस पानी में घुल जाएगा, उसके बाद देखिए जो हमने पहले से भिगा के रखा हुआ है, ये देखिए इसको हमने पहले से भिगा के रखा हुआ है, तो ये यूज करने के लिए रेडी। 24 घंटे बाद इस प्रकार से आपको दिखेगा। इसको हमें छान लेना है, इस प्रकार से छान लेना है।
ये देखिए, और ये जो बची हुई वर्मी कंपोस्ट है इसको आप ड्राई कर सकते हैं या फिर अपने कंपोस्ट बिन में भी डाल सकते हैं, फिर अपने किसी दूसरे पौधों में इसे यूज कर सकते हैं। तो ये छानने के बाद आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमें ये बिल्कुल ब्लैक कलर का हमें लिक्विड कंपोस्ट मिल रहा है, इसे कंपोस्ट टी भी बोलते हैं। अब इसमें आपको नाइट्रोजन मिलेगी काफ़ी अच्छी मात्रा में, जो कि ह्यूमिक एसिड का काम करती है। अगर आप चाहें तो इसकी एवज में ह्यूमिक एसिड का जो लिक्विड कंपोस्ट आता है उसको भी यूज कर सकते हैं। पर मैं आपको देसी सोल्यूशन बता रहा हूँ जो आपके पास अवेलेबल हो उससे आप बनाएं और इसको अपने सभी पौधों में यूज करें। तो ये बनाने के बाद आप साथ में इसमें डाल दीजिए सीवीड। सीवीड करीब करीब इस एक लीटर पानी में हम डाल देंगे पाँच से छः एम एल। तो ये सीवीड जो है इसमें बहुत सारे पौधों के लिए ज़रूरी सभी प्रकार के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो ये आप अगर इसमें मिला देते हैं तो पौधों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए ये बहुत ज़्यादा सहायक होता है। पौधों में फूल बनेंगे, फूल की साइज़ काफ़ी अच्छी होगी, बड़ी होगी। और जो हमने वर्मी कंपोस्ट का टी कंपोस्ट बनाया हुआ है वो आपकी जो रूट्स हैं उनको जो है अच्छे से बूस्ट करेगा। तो इस प्रकार से अगर आप कंपोस्ट यूज करते हैं तो आपके पौधे में जो है जो विकास होगा इस पौधे का, इस प्रकार से देखिए आपका पौधा काफ़ी घना दिखाई देगा और जितना पौधा घना होगा फ्लावरिंग उतनी ही अच्छी होगी। तो इसको आपको इसमें डाल देना है अपने गमले में, मिट्टी में। और इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि बारिश के मौसम में अभी इसमें आपको बिल्कुल बारिश में नहीं रखना है, कम से कम एक से दो दिन। जब ये कंपोस्ट हमारी पूरी मिट्टी में अच्छे से मिल जाएगा, रूट्स इसे एब्जॉर्ब करने लग जाएंगे।